प्रधानमंत्री मोदी तीन दिन के दौरे पर थाइलेंड गए हुए हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने थाइलेंड में विपक्ष पर भी हमला बोला। उन्होंने कहा कि जो काम करता है लोग उससे ही काम देते हैं। प्रधानमंत्री मोदी एस्ट एशिया और ख्षेत्रिय व्यापक आर्थिक साज़दारी समिट में भी शरकत करेंगे। बैंकॉक में प्रधानमंत्री ने गुरु नानक देव जी के 550 वी जैन्ती के मौके पर एक सिक्का जारी किया। इसके साथ ही तमिल ग्रंथ तिरुक कुल का थाई अनुबाद भी जारी किया। जम्मु कश्मीर और लदाग के केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद दोनों का नक्षा जारी किया गया है। नए नक्षे में पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश जम्मु कश्मीर का हिस्सा दिखाया गया है। वही नए नक्षे में P.O.K. के मीरपूर और मुझफराबाद जम्यु किश्मीर का हिस्सा है। जारी किये गए नए नक्षे में गिलगट बालतिस्तान को लढ़्डाक का हिस्सा दिखाया गया है। जम्मू कश्मीर के पहले उपरा जिपाल गिरिश चंद्र मुर्मू ने दक्षणी कश्मीर के अनंतनाग का दौरा किया है इस दौरान उन्होंने अधिकारियों के साथ बैठक की साथ ही घाटी के हालात सहित कई अन्यमुदों की जानकारी ली अमेरिकी विदेश मंत्राले ने आतंकवाद पर अपनी सालाना रिपोर्ट में कहा है कि पाकिस्तान में अब भी आतंकियों की भरती हो रही है और वो फंडिंग जुटा रहे है रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान आतंकवाद पर लगाम लगाने में पूरी तरह से फेल रहा है अफगान, तालिबान और हकानी नेटवर्ग पाकिस्तान में सक्रिय है यही नहीं आतंकी संगटनों से जुड़े लोग जुनाव में हिस्सा भी ले रहे है रिपोर्ट में अमेरिका ने भारत को आतंक के खिलाव कारवाई में अपना सबसे बड़ा साथ ही बताया संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशद में नवंबर महिने में कश्मीर मुद्दे पर कोई चर्चा नहीं होगी यूके की स्थाई प्रदिनिधी और सेक्योरिटी काउंसिल की मौजूदा अध्यक्षर केरन पियर्स ने कहा है कि फिलहाल दुन्या में कई तरह के मसले चल रहे हैं जहां तक कश्मीर का सवाल है तो इस महीने चर्चा के लिए उसे शर्यूल नहीं किया गया है पाकिस्तान में प्रधान मंतरी इमरान खान के खिलाव विपक्षी दलों का आजादी मार्च अब भी जारी है बड़ी संख्या में प्रदर्शनकारी इसलामबाद में मौजूद है आजादी मार्च के अगुआई करने वाले जम्यत उलिमा इसलाम फजल के मौलाना फजल और रह्मान का आरोप है कि इमरान को चुनावों में धांदली करके सेना ने प्रधान मंतरी बनाया है मार्च को कई विपक्षी दलों का भी समर्थन मिला है अगिस्तान में मौलाना फजल और रह्मान ने इमरान खान पर हमला बोला और कहा कि इमरान ने हर मुद्दे पर लोगों को धोखा दिया है वो कश्मीर का रागलापते हैं लेकिन भारत ने कश्मीर में जो कुछ किया उसको रोप भी नहीं पाए उन्होंने कहा कि इमरान यूएन में पाँच मुलकों का समर्थन तक हासिल नहीं कर सके अब 48 गंटे में वो कुर्सी छोड़ दें दिल्ली के 30 हजारी कोर्ट में कल पुलिस और वकीलों के बीच हुई हिंसक जड़प में 20 पुलिस वाले और 8 वकील घायल हो गए है पुलिस के मुताबिक विवाद पार्किंग को लेकर शुरू हुआ जिसके बाद वकीलों ने पुलिस की बारह गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया वकीलों का आरोप है कि पुलिस ने फाइरिंग की है जड़प और आगजनी के बाद कोट की सुरक्षा के लिए बड़ी संख्या में पुलिस के तैनाती की गई है जमु कश्मीर में सुरक्षा बलो ने सोपोर में एक आपरेशन के दौरान एक आतंकवादी को गिरफतार किया है आतंकी के पास से भारी मात्रा में हतियार और विस्फोटक बरामत किये गए है गिरफतार आतंकवादी दानेश तारिक चन्ना लशकरे तयबा से जुड़ा हुआ था दानेश सोपोर और बारामूला में कई दिनों से आतंकी साज़श रचने और अंजाम देने का आरोपी था पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर में फिर से सीज फायर तोड़ा है पुंच के शाहपूर केरनी सेक्टर में पाकिस्तान ने फायरिंग की है पाकिस्तान ने रिहायशी इलाकों में रहने वाले आम लोगों को निशाना बनाया भारतिय सेना ने भी जवाबी करवाई की पश्यम बंगाल के मुख्यमंद्री मम्ता बेनर जी ने केंदर सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है कि सरकार की एजेंसियां उनका फोन टेप कर रही है जिसके सबूत उनके पास है वाटसब जासूसी मामले में उन्होंने केंदर सरकार को जिम्मेदार ठहराया है मम्ता ने कहा कि सरकार मीडिया, जजेज और अन्य महत्वपूर्ण हस्तियों की गतिवीधियों के निगरानी के लिए इसराइली कंपनी एनेसो ग्रुप का सहारा ले रही है कॉंग्रेस के अंतरे मध्यक्ष सोनिया गांधी ने भी वाटसब जासूशी मामले पर मोधी सरکार पर हमला बोला है सोनिया गांधी ने दिली में पार्टी नेताओं की बैठक में कहा कि सरकार ने इसराइल के सौफ्ट्वेर पेगासस से सब की जासूसी करभाई है उन्होंने कहा कि ये काम न सिर्फ असंबेधानिक है बलकि शर्मनाग भी है रक्षामंत्री राजनाज सिंग तीन दिन के उस्बेकिस्तान दौरे पर है इस दोरान राजना सिंग ने अफगानिस्तान के चीफ एक्जिकेटिव डॉक्टर अब्दुला अब्दुला से भी मुलाकात की राजना सिंग ने ताशकंद में हुए शंगाई सहयोग संगठन के सम्मिलन में कहा है कि आतंकवाद दुनिया की सबसे बड़ी समस्या है इसके खात्मे के लिए दोहरा रवया छोड़ कर सभी देशों को एक साथ आना होगा साथ यातंकवाद पर बनाए गए सभी अंतराश्ट्रिय कानून और तंत्र को मजबूती के साथ लागू करना होगा कॉंग्रिस निता और पंजाब के पूर्व मंत्री नवजोद सिंग सिध्धु ने विदेश मंत्री एस जैशंकर और पंजाब के मुख्य मंत्री अमरिंदर सिंग को पत्र लिख कर पाकिस्तान जाने के अनूमती मांगी है करतारपुर कॉर्डोर के उद्गाटन समारों में शामिल होने के लिए पाकिस्तान ने उन्हें न्योता दिया है अयोध्या जमीन विवाद पर फैसला सुनाय जाने से पहले दिल्ली में मुस्लिम संगठनों की बैठक हुई है इस बैठक में एक प्रस्ताव पास कर कहा गया है कि कोर्ड का फैसला पक्ष में आई या विपक्ष में इसे सब को मानना होगा फैसले के बाद देश में शान्ती और अमन बनाय रखने की भी अपील की गई है दिल्ली सरकार दिल्ली के प्रदूशन के लिए पंजाब हर्याना के साथ साथ केंद्र सरकार को जिम्मिदार ठहरा रही है इस बीच पंजाब और हर्याना के मुख्यमंत्रियों ने केंद्र सरकार को चिठ्ठे लिखकर कहा है कि दिल्ली में प्रदूशन के लिए कोई एक व्यक्ति या सरकार जिम्मिदार नहीं है हर्याना के उपमुख्य मंत्री दुश्यंतो चाटाला ने कहा है कि पराली जलाने की घटनाएं पंजाब में ज्यादा हो रही है दिल्ली NCR में प्रदूशन का इस्तर खतरनाक है से हवा की रफतार भी तेज हो सकती है इससे प्रदूशन का इस्तर कम हो सकता है ग्रीन पीस और एर विज्वल की 2019 में आए रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के 30 सबसे प्रदूशिद शहरों में से 22 शहर भारत में है दुनिया की 3000 शहरों में 64% शहरों में वायू प्रदूशन का इस्तर खराब है वहीं WHO की रिपोर्ट के अनुसार सबसे प्रदूशिद 15 शहरों में से 14 शहर भारत में है इसमें दिल्ली, कानपोर, वारनसी, धनबाद, लखनव, मुरादाबाद और पटना जैसे शहर शामिल है देश भर में छट का महापर्व मनाया जा रहा है आज सुबह उकते ही सूरज को अर्ग देने के साथ ही छट वरत समाप्त हुआ कल डूपते हुए सूरज को अर्ग दिया गया था दिल्ली से लेकर पटना तक घाटों पर बड़ी संख्या में श्रधालू जुटे हुए है वहीं धाइलन्ड की राजधानी बैंकॉक से प्रधान मंत्री मोदी ने भी छट महापर्व की विशेषता बताई महाराष्टर में बीजेपी के साथ सरकार गठन को लेकर शिवसेना का रोख नरम दिख रहा है शिवसेना ने कहा है कि बीजेपी से बातचीत कभी नहीं रोकी गई और वो गड़बंधन धर्म का फालन करेगी आलां कि शिवसेना नेता संजर राउत ने बीजेपी नेता सुधीर मुनगंटिवार के राष्टरपती शासन वाले बयान पर पलटवार किया है उन्होंने कहा कि राष्टरपती शासन की धमकी देकर सत्ता में आने वालों को जनता सहन नहीं करेगी शरत पवार के घर एंसीपी के हम बैठक हुई है इस बैठक में अजीद पवार चगन भुजबल समेत कई बड़े नेता मौझूद रहे महाराष्टर में सरकार गठन को लेकर एंसीपी ने साफ कर दिया है कि सरकार बनाने के लिए एंसीपी न बीजेपी और नहीं सिवसे न किसी के संपर्क में है NCP नेता आजीत पवार ने कहा कि जनता ने उन्हें विपक्ष में बैठने का आदेश दिया है जिसका वो पालन करेंगे महराश्ट्र के मुख्य मंत्री देविंद्र फर्णविस ने सरकारी आवास पर कैबिनेट की उपसमीती के बैठक बुलाई महराश्ट्र के सीम ने उपसमीती की बैठक में किसानों और मच्वारों को हुए नुकसान की भरपाई के लिए 10,000 करोड रोपिये के राहत पैकेज का एलान किया है पर्णविस ने कहा कि किसानों को जो नुकसान हुआ है उसकी पूरी भरपाई की जाएगी उन्होंने कहा कि अभी नुकसान का पंचनामा जारी किया है इसलिए मदद को लेकर अंते माकडा तै नहीं है लेकिन 10,000 करोड रोपिये की राशी ज़रूर जारी की जाएगी एंसीपी ने महराष्ट सरकार पर निशाना साथते हुए कहा कि किसानों के लिए 10,000 करोड रोपिये की मदद ना काफी है एंसीपी ने सरकार का एलान पर सवाल उठाया और कहा कि सीम के वल घोशना न करें बलकि उसे इंप्लिमेंट भी करें एंसीपी अध्यक्ष शरत पवार कल दिल्ली में कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात करेंगे बताया जा रहा है कि शरत पवार महराष्ट में चल रहे राजनेतिक संकट को लेकर सोनिया गांधी से चर्चा करेंगे मुलाकात के बाद दोनों निताताई करेंगे कि महराश्ट्र में चल रहे घमासान को लेकर उन्हें क्या फैसला करना है एश के चर्चिद रामपूर सी आर पी एफ केम्प पर 31 दिसंबर 2007 को हुए आतंकी हमले के मामले में 12 साल बाद फैसला आया है आठ हारोपियों में से 6 लोग दोशी पाए गए जबकि दो लोग निर्दोश साबित हुए है निर्दोश साबित हुए गुलाब खान के घर पर जशन का माहौल है गुलाब खान जब कल रामपूर के अदालत से बरी होकर अपने घर पहुँचा तो उसका फूलों से स्वागत करने के लिए पूरा गाँ विखटा हो गया। यूपी के नोईडा में एक अभियान चलाकर प्रदूशन फैलाने वाले वाहनों के खिलाफ कारवाई की गई है परिवहन विभाग ने कारवाई करते हुए 22 वाहनों और फिटनेस फेल 5 वाहनों का चालान काटा है इसी के साथ नोईडा के सेक्टर 62 के डी पार्क में नोवाहन सीज कर दिये गए यूपी के साहरनपुर में यातयात महा का शुभारम किया गया है प्राविक पुलिस ने हेलमेट नव पहनने वालों के चालान काटे पूरे नवंबर महीने चालान काटने का भियान चलाया जाएगा एक महीने तक चालान काटने के लावा ट्रैफिक के प्रती जागरुकता के लिए कई करिक्रम भी चलाया जाएंगे यूपी के गाज़ेपुर में छटपूजा के लिए बनाये गए पुल के तूट जाने के वज़ा से गंगा घाट पर घंटों तक लोग फसे रहे यहां हजारों महिलाएं छटपूजा के लिए पहुंची थी लेकिन आसपास की जमीन दलदली होने की वज़ा से वो किसी दूसरे रास्ते से निकल नहीं पा रही थी देर से जागे इस दिला प्रशासन ने मीडिया के दवाव के बाद लोगों को रेस्क्यू करके वहां से निकाला यूपी के राय बरेली में सरकारी अस्पताल में अइस्थाई करमचारी अभी अनिश्चत कालीन हरताल पर है बीते दो दिनों से धरने पर बैठे करमचारी प्रबंधन से आरपार की लड़ाई लड़ने की बात कह रहे हैं अइस्साई कर्मचारियों के धरने से अस्पताल में मरीजों को खासी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है यूपी के बिजनौर में आजकल सांपों की वज़ा से दहशत फैली हुई है इसी बीच अफजल गड़ में एक कोब्रा सांप एक व्यक्ती के घर में घुस गया वही नांगल सोती इलाके में भी एक अजगर खेतों में पाया गया सांपों को देखकर दोनों ही इलाकों में लोग अपने अपने घरों को छोड़ कर बाहर निकल आये काफी मशकत के बाद सांप और अजगर को पकड़ कर जंगल में छोड़ दिया गया उतर प्रदेश के सुल्तानपुर में 6 फीट का अजगर निकलने से हडकंप मच गया खेत में धान काट रही महिलाओं ने अजगर को देखते ही गाउवालों को सुचित किया खड़ी मशकत के बाद अजगर को रेस्क्यू किया गया गाउवालों ने अजगर को पकड़ कर वनदिकारी को सौप दिया दिल्ली के साथ ही उतराखंड के चमोली में भी अचानक मौसम का मिजाज बदला है बदरिनाथ में बारिश के साथ ही पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी हुई है बर्फबारी और बारिश के कारण ठंड बढ़ गई है बदरिनाथ की यातरा 17 नवंबर तक जारी है लेकिन मंदिर में आने वाले श्रद्धालियों की भीड में कमी आई है मध्यप्रदेश के दतिया में पितामबरा पीट और आसपास के क्षेत्रों में गंदगी पहलाने वालों के खलाव करवाई की जा रही है हर्शनिवार पितामबरा पीट पर भंडारों का आयोजन होता है जहां लोग दोने पत्तल लेकर फेंग देते हैं दतिया कलेक्टर ने दलबल के साथ मंदिर पहुँच कर गंदगी साफ की कलेक्टर ने मंदिर के आसपास पड़ी पॉलिथिन खुद उठाई MP के उज्जैन में वरुची मार्क पर रहने वाले अशोक जैन की होंडा सिटी कार उनके घर के सामने से चोरी हो गई चोरी की घटना सीसी टीवी कैमरे में रिकॉर्ड हो गई है जिसमें चोर गाड़ी का सेंटर लॉक खोल कर ले जाता हुआ दिखाई दे रहा है पुलिस ने आरोपी की तलाश शुरू कर दी है यूपी के लखनव में एकसिडेंट के बाद कार पेड़ पर लटक गई कार में बैठे लोगों ने पेड़ पर लटकी कार से कूद कर अपनी जान बचाई कार का संतूलन बिगडते ही वो पुल से सीधा पेड़ पर जाकर लटक गई जिसके बाद वहाँ लोगों की भारी भीर लग गई डिली में सोमवार से शुरू हो रहे और डिवन के दौरान कैप कमपनिया किराया नहीं बढ़ाएंगी उला और उवर जैसी कैप से इंचालित करने वाली कमपनिया सर्ज प्राइजिंग यानि मांग बढ़ने के साथ किराय में बढ़ोतरी लागू नहीं करेंगी कमपनियों के ओर से जारी बयान में कहा गया है कि दिली में प्रदूशन कम करने में वो अपना सहयोग देंगी अक्टूबर में मारूती सुजुकी की कुल बिक्री पिछले साल के मुकाबले 4.5 प्रतीशत बढ़कर 1,3,435 यूनिट रही जबकि सितंबर 2019 की तुल्ला में बिक्री 25.4 पीज़दी बढ़ी है वही बजाज आटो की बिक्री पिछले साल के मुकाबले अक्टूबर में 9 पीज़दी कम रही है लेकिन सितंबर 2019 के मुकाबले कमपनी की बिक्री 15 प्रतीशत बढ़ गई है मतलब साफ है कि आटो सेक्टर में जारी सुस्ती में थोड़ा सुधार देखने को जरूर मिला है वैसे त्योहरी सीजन होने का भी फायदा मारूती को हुआ है